जिस तरह से भय मुक्त भ्रष्टाचार हो रहा है, आपको जान के ताज्जुब होगा कि बिल्कुल लूट मचाई है। 3900 करोड़, 3900 करोड़, जैसे अपना माल हो और कोई उठा ले, वो उठाया। जो क्रोनिज्म चल रहा है नरेंद्र मोदी जी के आशीर्वाद से, उनकी मिलीभगत से, उनकी वजह से, उनकी मैं बात आपके सामने रखना चाहता हूं। गुजरात में एक PPA, power purchase agreement, अदानी के साथ, अडानी पावर मुंद्रा लिमिटेड के साथ, जीओजी, जीओजी का मतलब गवर्नमेंट ऑफ गौतम नहीं, government of Gujarat, government of Gujarat ने साइन किया PPA. उसमें ये कंडीशन थी कि जो भी एनर्जी चार्जेस देने हैं, वो जो इंडोनेशिया से कोल आएगा उस कोल की प्राइस तय होगी और उसके आधार पे एनर्जी चार्जेस अडानी मुंद्रा पावर लिमिटेड को दिया जाएगा। ये पावर परचेज एग्रीमेंट साइन हुआ। अब ये कोल प्राइस कैसे तय होगी, उसके लिए साफ तरीके से PPA में लिखा गया कि जो भी परचेज करेगा अदानी कोल, उसके ट्रांसपेरेंसी, कॉम्पिटिटिव बिड और बिल वो गवर्नमेंट को सबमिट करेंगे और गवर्नमेंट जो इंटरनेशनल मार्केट में प्राइस करने के लिए एक सर्किट है आर्गुस, आर्गुस के दाम और अडानी पावर मुंद्रा लिमिटेड ने परचेज किए हुए बिल दिए हैं, उनका कंपैरिजन होगा। अगर आर्गुस से कम है तो वही पैसा मिलेगा, अगर आर्गुस से ज्यादा बिल है तो भी आर्गुस से ऊपर उसे एनर्जी चार्जेस नहीं मिलेंगे। ये साफ PPA था। आपको ताजुब होगा कि 5 साल तक अडानी पावर मुंद्रा लिमिटेड ने बिल सबमिट नहीं किए, डॉक्यूमेंट्स दिए नहीं, ट्रांसपेरेंसी की बात नहीं की, और सिलेक्टेड लोगों से मैंने अपर सर्किट में खरीद किया है, मुझे एनर्जी चार्जेस दे दो। और सरकार देती रही, करोड़ों करोड़ों रुपया देती रही। और ये भी फिर भी बाहर नहीं आता। ये जो मैंने आपको कागज दिया है वो बाहर नहीं आता। क्यों आया? कि हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई, सुप्रीम कोर्ट में कमेटी रखने की बात आई, कुछ लोगों को पता चल गया कि अदानी को ये करोड़ों रुपए दे रहे हैं, उन्होंने RTIs की, सेबी इन्वेस्टिगेट करेगी, डर लगा। फिर अधिकारी मिले कि हम तो 5 साल के से इसको लूटने देते हैं, बड़े बॉसेस के किए बिना तो हो नहीं सकता ना। जब तक मोदी जी या मुख्यमंत्री नहीं कहेंगे, कोई अधिकारी, आईएएस अधिकारी इतना रिस्क नहीं लेता, वो देते रहे थे। फिर डर लगा कि कहीं ना कहीं बात खुल गई तो कल जेल में हमें जाना पड़ेगा। तो ये खत लिखा गया। मैं आपको जो मैंने आपको डॉक्यूमेंट दिया है उसके पहले पन्ने के थर्ड लाइन के लिए आपका अटेंशन इनवाइट करूंगा। First page third line, bottom से ऊपर जो paragraph, in the implementation stage above interim mechanism it is observed that rate at which coal is being purchased by APMUL माने Adani Port Mundra Limited significantly higher than the actual market. Real market से काफी ऊपर आप दिखा रहे हो। Market value at which coal is being traded in Indonesia, GUVNL, इसका मतलब है गुजरात ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड, पर गुजरात में कहते हैं कि GUVNL माने गौतम ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड, has been repeatedly seeking, सरकार बार-बार मांग रही है, क्या मांग रही है? Documents, invoices, reports with regard to the reference being taken by Adani Port Mundra Limited in procurement of coal through spot market inquiry. हम बार-बार मांग रहे हैं, आप दे नहीं रहे हो।
अगर वो नहीं दे रहे थे तो सरकार उसको 5 साल तक पैसे क्यों देने लगी? नाउ मैं आपको सिर्फ टाइम बचाने के लिए रिलेवेंट पैराग्राफ्स में, माने सेकंड पेज पे तीसरे पारा पे आप आ जाइए, सेकंड पेज के थर्ड पैराग्राफ पे यहां लिखा है, it is mention that एनर्जी चार्जेस paid admissibly by GUVNL for the period from 15th October 2018 to thirtieth, 31st March 2023, माने 5 साल तक, is around 13,802, 13,802 करोड़ रुपए हमने आपको दे दिए हैं। Considering CERC base rate on 13 June 2022, around 12,364 crores, while payable amount as per the Argus rate, ये कहते हैं कि हमने 13,802 करोड़ आपको दे दिए, आपने कोई बिल सबमिट नहीं किए थे। जब आर्गुस के रेट देखे तो हमारा कैलकुलेशन बनता है कि आपको हमें देना था सिर्फ 9,902 करोड़। आगे ये लिखा है उन्होंने, Considering the Argus index as a base rate work out to around 9,902 crores. GUVNL submission and request under the petition was to consider only prudent cost of the coal. सही प्राइस हमें करनी थी, हमने आपको 13,802 करोड़ रुपया दे दिया, हकीकत में आपका बनता था 9,902 करोड़, माने 3,900 करोड़ आपको हमने ज्यादा दे दिए। फिर वो कहते हैं, इसके नीचे वाले पैराग्राफ पे आ जाइए, The matter with regard to the interim mechanism for ad hoc payment was examined by the board of GUVNL and need was felt to review the methodology in the interim mechanism in the view of excess payment made to Adani Port Mundra Limited. अब ये रिक्वेस्ट करते हैं इनको, ये रिक्वेस्ट करते हैं इनको कि आपको 5 साल में हमने 3,900 करोड़ ज्यादा दे दिए हैं, उसको आप वापिस करो। अगर सुप्रीम कोर्ट की कमेटी नहीं बनती, अगर हिंडनबर्ग की रिपोर्ट नहीं आती, अगर कुछ लोग RTI नहीं करते, तो ये खत लिखते नहीं और 3,900 करोड़ अदानी को गवर्नमेंट के पैसे, और ये भी पावर परचेज एग्रीमेंट के, तो ये पैसे किसके ऊपर जाएंगे? हमारे उन गुजरातीज के ऊपर जिन्होंने भाजपा की सरकार बनाने में मदद की थी, ऐसे गुजराती के ऊपर ये पैसे 3,900 करोड़ जा रहे हैं। हमारी मांग है कि ये और कुछ नहीं है, मनी लॉन्ड्रिंग है। इस खत को देखते हुए साफ निकलता है कि लूट है। 3,900 करोड़ की लूट, ये मनी लॉन्ड्रिंग है। और इसके लिए क्या वहां पे ईडी को नहीं जाना चाहिए? कहां वहां पे सीबीआई को नहीं जाना चाहिए? सेबी जो इन्वेस्टिगेट कर रही है, क्या ये सेबी के लिए भी जरूरी नहीं है कि इसको इन्वेस्टिगेट करें? हमारा दूसरा सवाल है कि कोई अधिकारी 5 साल तक उस आदमी को जिसको पावर परचेज एग्रीमेंट के तहत बिल देना था, डॉक्यूमेंट्स देना था, ट्रांसपेरेंट बिडिंग की सारी हकीकत देना था, वो नहीं देते हैं और 13,902 करोड़ रुपए उसको दिए जाते हैं, वो कोई अधिकारी तय नहीं कर सकता है। तो वो किसके कहने से दिए गए? चीफ मिनिस्टर के कहने से, प्रधानमंत्री के कहने से, या किसके कहने से दिए गए थे? उसका जवाब हम मांगते हैं। इसे साफ दिखता है कि जो पार्लियामेंट में स्लोगन चलते थे, मोदी अदानी भाई भाई, देश बेच के खाई मलाई, ये इसका सबसे बड़ा नमूना है। हम ये भी मांग करते हैं कि आपने डर के मारे खत तो लिख दिया, पर आज तक 3,900 करोड़ में से वापिस कितने पैसे आए और इसका इंटरेस्ट लेने में सरकार को इंटरेस्ट है या नहीं है? इस पूरे खत में कहीं नहीं लिखा है कि 3,900 करोड़ आपसे वसूल लेने हैं, 5 साल में दे दिए हैं, उसका इंटरेस्ट, उसका ब्याज इस रेट से लगेगा, वो कहीं पर नहीं लिखा है। तो इसके लिए भी जिम्मेवार कौन? ये कुछ स-, अ, हमारे सवाल हैं।